सूरे वंशी ये वो नाम है जो 28 दिसंबर 2018 को पहली बार लोगों की जुबान पर चठा 2018 के आखरी हफ़ते से ही सब को ये पता चल गया था कि सूरे वंशी एक मेगा फिल्म बनने वाली है जिसमें अक्षिकुमार, अच्यदेवगन और रनवीर सिंग तीनों नजर आएंगी दिरसल रनवीर सिंग की फिल्म सिंबा के अंध में सूरे वंशी की पहली जलक दिखाई गई थी लोग जलक देखकर काफी एक्साइट भी थे उस समय से ही ये अंदाजा हो गया था कि एक मेगा फिल्म है और जब रिलीस होगी तो हिट होना अल्मॉस तै है लेकिन पिछले एक से डेड़ सालों में सूरे वंशी अपने मेकर्स के लिए मेगा फिल्म से कही बढ़कर एक पनौती जैसी बन गई है अब तक हर बार जब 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 जोश के साथ सूरे वंशी की रिलीस की तैयारी हुई है कोई न कोई बहुत बड़ा संकट बीच में आखडा हुआ है पहली बार फिल्म 24 मार्श 2020 को पूरे भारत में रिलीस होने वाली थी लेकिन उससे पहले करोना का हाहाकार मच गया और पूरे देश में 24 मार्श से लॉकडाउन लग गया अब एक साल बार फिर करोना से डरते डरते इसके मेकर्स ने मार्श को छोड़कर 30 अप्रेल की डेट इसकी रिलीस के लिए तैय की लेकिन बदकिस्मती का आलम देखी जैसे ही सुरे वंशी रिलीस का एलान हुआ अस्ट्रे जनक तौर से करोना की केसिस एक बार फिर से लगे आखिरकार महराश्ट्र सरकार को 30 अप्रेल तक पार्शन लॉक्डाउं का एलान करना पड़ा और मजबूरी में एक बार फिर सुरे वंशी की रिलीस डेट टाल दी गई है सुरे वंशी की नई रिलीस डेट क्या होगी इस पर भी अभी मेकर्स कुछ नहीं बोल रहे हैं वही मार्केट में इस बात के भी कयास लगाये जा रहे हैं कि अब मेकर्स बस किसी तरह सुरे वंशी पर लगाई गई लागत को निकालना चाहते हैं और वो इसे किसी भी OTT प्लैटफॉर्म पर बेशने की बात पर भी विचार कर रही है जाहिर से बात है कि सुरेवन्शी में प्रेडूसर्स का पैसा पिछले डेर साल से फसा हुआ है जब 2019 में सुरेवन्शी बन रही थी तो उस वक्त माहॉल कुछ और ही था तब 30-40 करोड में बनने वाली फिल्में 400 करोड तक कमाती थी लेकिन अब तो माहॉल एक गम अलग है करोडों की लागत से बनी फिल्म बॉक्स ओफिस पर अपनी लागत भी वसूल कर पाएगी इस बात पर भी गहरा संदेच चाया हुआ है ऐसे में सूरेवनशी का और लेट पर लेट होना फिल्म के घाटे को और बढ़ा रहा है जाहिर से बात है कि कोई भी फिल्मेकर फिल्म सिर्फ जनता के एंटेटेन्मेंट के लिए नहीं बलकि अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए ही बनाता है ऐसे में सूरेवन्शी की रिलीस की पुनावती खत होने का ना भी नहीं ले रही है सूरेवन्शी के साथ आगे प्रॉब्लम ये भी है कि अब आगे उसके लिए एक दन स्कोप बाकी नहीं है मई के महीने में इतका मौका राधे ने घेर रखा है तो वहीं खुद अक्षे की अपनी ही फिल्म बैल बॉटम मई में रिलीस के लिए छट पटा रही है जून में बड़े बजट की फिल्में 83 और शमशेरा ने पहले ही अपनी बुकिंग कर रखी है तो जुलाई में तो KGF2, गंगुबाई और प्रभास की राधे शाम जैसी बड़ी फिल्मों ने अपना धावा ठोक रखा है जाहिर सी बात है कि 30 अप्रेल को सुरेवनशी का रिलीस ना होना उसके लिए आगे भी मुश्किल बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा अब देखना ये है कि इसके मेकर्स आखिर क्या फैसला लेती है क्या सुरेवनशी चुपचाफ अब OTT पर रिलीस कर दे जाएगी या फिर एक बर फिर से इसे छेटर में रिलीस करने की हूंकार भरी जाएगी आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएग